Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेरक प्रभाव, ठीक है, यानी कि इंडक्टिव इफेक्ट आपका क्या होता है। इससे पहले हमने बात करी थी मेसोमेरिक प्रभाव, ठीक है, मेसोमेरिक प्रभाव, इंडक्टिव इफेक्ट यानी कि प्रेरक प्रभाव। इसके बाद एक और है आपका इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर 22 में पूछे गए थे, जिसमें हमने मेसोमेरिक पढ़ लिया है, ठीक है। मेसोमेरिक प्रभाव हमने पढ़ लिया है। इसके बाद आज हम पढ़ेंगे प्रेरक प्रभाव क्या होता है, ठीक है, इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है। तो कह रहा है जब सहसंयोजक बंध, सहसंयोजक बंध यानी कि साझे के इलेक्ट्रॉनों से जो बॉन्ड बनता है उसे हम क्या कहते हैं, सहसंयोजक बंध, ठीक है। एच सी एल में एक क्लोरीन का होगा, एक इसका होगा हाइड्रोजन का। तो ये जो बॉन्ड बनेगा ये कैसा हो जाएगा आपका, सहसंयोजक बंध। दो विभिन्न वैद्युत ऋणात्मक परमाणुओं के मध्य होता है। ये जो सहसंयोजक बंध होता है आपका वो किनके बीच में होता है, वैद्युत ऋणात्मक परमाणुओं के बीच में होता है, ठीक है। कैसा होंगे आपके, दो विभिन्न वैद्युत ऋणात्मक परमाणु होंगे, तो साझे का इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित अधिक ऋण वैद्युत परमाणु की ओर आपका क्या हो जाएगा, आकर्षित होता है, ठीक है। कहाँ हो जाएगा, अधिक विद्युत ऋणात्मक परमाणु की ओर आकर्षित हो जाएगा, ठीक है, साझे का इलेक्ट्रॉन युग्म। अभी ये जो बॉन्ड बन रहा है आपका, इसमें सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है आपका, क्लोरीन। तो हम कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनों का जो युग्म है वो कहाँ आ जाएगा, थोड़ा सा क्लोरीन के पास शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। कहाँ हो जाएगा, क्लोरीन के पास शिफ्ट हो जाएगा। कह रहा तथा उस पर आंशिक ऋणावेश आ जाता है, और क्या आ जाएगा उस पर आपका थोड़ा सा कैसा आ जाएगा, ऋणावेश, ठीक है, जिसे हम डेल्टा से प्रदर्शित करेंगे। ये थोड़ा इधर को शिफ्ट हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन। और कह रहे हैं इसके विपरीत कम वैद्युत कम वैद्युत ऋणी परमाणु पर उतना ही आंशिक विपरीत आवेश कैसा होगा, उस पर धनावेश होगा, ठीक है, अपोजिट। तो इस पर कैसा आ जाएगा आपका, प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है, आ जाता है। अतः सह आबंधित इलेक्ट्रॉन के अधिक वैद्युत ऋणी परमाणु की ओर विस्थापन के फलस्वरूप उत्पन्न ध्रुवता को क्या कहते हैं, प्रेरक प्रभाव कहते हैं, ठीक है। यही अब जो उत्पन्न इसमें क्या होगा, जो ध्रुवता उत्पन्न होगी भाई, इस पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज, इस पे कैसा आ जाएगा आपका पार्शली पॉजिटिव। तो यही जो ध्रुवता उत्पन्न हो रही है इसी को हम कहते हैं इंडक्टिव इफेक्ट या प्रेरक प्रभाव कहते हैं, ठीक है। यह एक स्थायी प्रभाव होता है। कैसा होता है आपका, एक परमानेंट। ये आपका मीजोमरिक, मीजोमरिक और आपका इंडक्टिव, ये दोनों आपके कैसे होते हैं, स्थायी होते हैं। कैसे होते हैं, स्थायी प्रभाव होते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमरिक की, इसके बाद पढ़ोगे आप इलेक्ट्रोमरिक, जो आपका कैसा होता है, अस्थायी प्रभाव होता है। कैसा होता है, अस्थायी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, मीजोमरिक और इंडक्टिव यानी कि प्रेरक प्रभाव, ये दोनों कैसे होते हैं आपके स्थायी प्रभाव होते हैं, ठीक है। तो ये कैसा होता है, यह एक स्थायी प्रभाव है तथा द्विध्रुवीय अणु में सदैव उत्पन्न रहता है। किसमें उत्पन्न रहेगा, द्विध्रुवीय अणु, जिसमें दो पोल बनते होंगे या दो ध्रुव बनते होंगे। कहने का मतलब है कोई एड कोई मॉलिक्यूल है जो दो या दो से अधिक परमाणुओं से मिलकर बना है, तो उन दोनों, मान लो दो परमाणुओं के बीच में अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है तो उनके बीच में क्या जनरेट हो जाएगा, पोल जनरेट हो जाएगा, ठीक है, जिसे हम कहते हैं ध्रुवीय। क्या कहते हैं, ध्रुवीय। एक पे प्लस का आ जाएगा और दूसरे पे कैसा आ जाएगा, उतना ही माइनस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, हमारे ध्रुव होते हैं। कह रहा है इनमें, इसमें केवल सिग्मा बंध इलेक्ट्रॉन का विस्थापन होता है। इसमें किसका विस्थापन होता है, केवल सिग्मा बंध के इलेक्ट्रॉनों का ही विस्थापन होता है। किधर होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की ओर, ठीक है। कह रहा है निम्नलिखित कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला जिसमें एक सिरे के कार्बन परमाणु C1 से क्लोरीन परमाणु जुड़ा है। नीचे आपको कार्बन श्रृंखला दे रखी है जिसमें आपका एक कार्बन नंबर वन से आपका क्लोरीन परमाणु जुड़ा हुआ दिखाया गया है, ठीक है। तो ये आपको क्लोरीन कार्बन दे रखा है, कार्बन की श्रृंखला दे रखी है जिसमें कार्बन नंबर वन से आपका क्या लगा है, क्लोरीन एटम लगा हुआ है, ठीक है। तो कह रहा है इसमें क्लोरीन परमाणु कार्बन परमाणु की अपेक्षा अधिक अधिक कैसा है, वैद्युत ऋणी होने के कारण C1 यानी कि कार्बन वन पर और क्लोरीन का जो सहसंयोग सहबंध का इलेक्ट्रॉन युग्म क्लोरीन की ओर आकर्षित हो जाता है। अब देखो इसमें कार्बन वन और क्लोरीन, ये इसमें क्लोरीन क्या है, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, कैसा है, अधिक वैद्युत ऋणी तत्व होने के कारण कार्बन वन और क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड बना है इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ चले जाएंगे, क्लोरीन की तरफ थोड़ा कैसे हो जाएंगे, आकर्षित हो जाएंगे, ठीक है। कहाँ पहुंच जाएंगे, मान लो ये कहाँ पहुंच गए, थोड़ा सा क्लोरीन की ओर शिफ्ट हो गए, ठीक है, दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन बन के। हम कह रहे हैं परिणामतः क्लोरीन आंशिक रूप से ऋणावेशित हो जाता है। अब क्लोरीन पे कैसा आ जाएगा आपका, हल्का सा माइनस का चार्ज आ जाएगा और इतना ही कार्बन वन पे कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर दो पोल बन गए आपके, ठीक है, ध्रुव बन गए। अब देखो ये आपको दे रखा है, ठीक है, ये जो बॉन्ड है कार्बन का और क्लोरीन का, तो इसमें के दोनों इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट हो गए हैं आपके क्लोरीन की तरफ, ठीक है, जिससे इस पे कैसा आ जाएगा माइनस का और कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका प्लस का चार्ज आ जाएगा, यानी कि कार्बन के इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट हो गए क्लोरीन की तरफ, ठीक। अब इस पे कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा। अब जब इस पे प्लस का चार्ज आ जाएगा तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, जब कमी होगी तो ये चाहेगा कि इससे पीछे जो आइटम जुड़ा हुआ है कोई भी, ये चाहेगा कि वो इसको इलेक्ट्रॉन दे दे। तो हल्के से मान लो पहले इधर ज़्यादा क्लोरीन की तरफ शिफ्ट हो गए थे क्योंकि ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अब इसी के कारण इस कार्बन वन की तरफ कार्बन नंबर दो के इलेक्ट्रॉन हल्के से शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है, इसकी तुलना में कम। अब कार्बन नंबर दो है, कार्बन नंबर दो में इलेक्ट्रॉन की हल्की सी कमी हो रही है, ठीक है, हल्की सी इसमें क्या हो रही है, कमी हो रही है। तो ये चाहेगा कि कार्बन जो थ्री है इसके जो इलेक्ट्रॉन है बॉन्ड वाले, ये हल्के से क्या हो, इसकी तरफ कार्बन नंबर दो की तरफ हल्के से क्या हो जाएंगे, शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है, इसकी तुलना में कम, ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। तो इस पर कैसा आ जाएगा, उसकी तुलना में और कम आ जाएगा, तीन बार प्लस का चार्ज आ जाएगा, यानी कि कम, इतना कम पार्स, बहुत कम ही इलेक्ट्रॉन ये इधर को शिफ्ट होंगे, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ होंगे, क्लोरीन की तरफ, फिर carbon number one, carbon number two, ठीक, और इससे जो भी लगा होगा वो इधर को इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करेगा, ठीक है। कह रहा है अब कार्बन वन आंशिक धनावेशित होने के कारण कार्बन वन व कार्बन टू के मध्य साझे के इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित करता है। अब देखो ये जो कार्बन है ये कैसा हो गया आपका, धनावेशित हो गया। अब ये क्या करेगा, कार्बन वन और कार्बन टू, यहाँ पर ये कार्बन वन और टू के बीच में जो बॉन्ड बना है इसके इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आंशिक रूप से क्या करेगा, आकर्षित कर लेगा, ठीक है, अपनी ओर आकर्षित कर, करता है। तो कह रहा है इसके फलस्वरूप कार्बन टू यानी कि जो दूसरा कार्बन है ये सी टू पर आंशिक कैसा आ जाएगा आपका, धनावेश आ जाएगा। अब इस पर कैसा आ जाएगा, आंशिक धनावेश आ जाएगा, जो कि कार्बन नंबर वन से कैसा होगा, कम होगा, ठीक है। परंतु यह कार्बन के आवेश से कम होता है, लेकिन कैसा होगा, कार्बन वन के आवेश से कैसा होगा, कम होगा, ठीक है। इस प्रकार यह प्रभाव आगे की ओर संचालित होता है, मतलब और आगे क्या होता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। कह रहा परंतु जैसे जैसे स्रोत यानी कि क्लोरीन, सबसे पहला स्रोत कौन सा था हमारा सोर्स, यही तो था, यही तो इलेक्ट्रॉन को खींच रहा था। जैसे जैसे कार क्लोरीन से दूरी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे ये प्रभाव आपका कम होता जाएगा, ठीक है। कह रहा है जैसे जैसे स्रोत क्लोरीन से इनकी दूरी बढ़ती जाती है वैसे वैसे इसका प्रभाव कम होता जाता है, ठीक है, प्रभाव इसका कम होता जाएगा। प्रेरक प्रभाव को एक छोटी रेखा से प्रदर्शित करते हैं जिसके मध्य तीर का चिन्ह लगाते हैं। क्या करते हैं, एक तीर का चिन्ह लगा होता है, ठीक है, ऐसे। कह रहा तीर की दिशा कम ऋण विद्युतीय परमाणु से अधिक ऋण विद्युतीय परमाणु की ओर होती है। तीर की दिशा किधर होगी, कम ऋण कम ऋण विद्युतीय परमाणु से अधिक ऋण विद्युतीय परमाणु की ओर रहती है तीर की दिशा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो इसके बाद हम क्या कहते हैं, इसके बाद कह रहा है तीर की दिशा आपकी किधर होगी, कम ऋण विद्युतीय परमाणु से अधिक ऋण विद्युतीय परमाणु की ओर होगी, ठीक है, और इससे परमाणु की ओर होती है। कह रहा है इसके इसे संक्षिप्त में हम किससे लिखते हैं, आई से, किससे, आई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। इसका प्रतीक क्या होता है, आई, ठीक है, आई से हम इसको डिनोट करते हैं। तो देखो कार्बन नंबर वन और क्लोरीन के बीच का जो परमाणु, क्लोरीन के बीच का जो बॉन्ड है इसमें क्या होगा, इसके इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, क्लोरीन की ओर शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो क्लोरीन पे कैसा आ जाएगा, माइनस का, और कार्बन वन पे कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा। अब कार्बन वन और कार्बन टू के बीच में जो बॉन्ड बना हुआ है इसके इलेक्ट्रॉन कार्बन नंबर वन की ओर हल्के से शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है, इसकी तुलना में कम। तो इस पे कैसा आ जाएगा, कार्बन नंबर दो पे कैसा आ जाएगा, उतना ही कम आवेश आ जाएगा, ठीक है, माइनस का, ठीक है, वो प्लस का, सॉरी।
अब दो और तीन के बीच में जो बॉन्ड बना है इसके इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट हो जाएंगे आपके कार्बन नंबर दो की ओर, ठीक है, इधर को कार्बन नंबर दो की ओर। अब कार्बन नंबर दो पे जितना आंशिक आपका धनावेश था उससे कम किस पे आ जाएगा, कार्बन नंबर तीन पे, उससे कम धनावेश उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका इंडक्टिव इफेक्ट। कह रहा है प्रेरक प्रभाव नापने के लिए हाइड्रोजन से अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता रखने वाला परमाणुओं को रखने वाले परमाणुओं को व समूहों को माइनस आई प्रभाव यानी कि उच्च ऋणात्मक प्रेरक प्रभाव वाले समूह कहते हैं। क्या कहते हैं? जो आपके कैसे होंगे, अगर हम प्रेरक प्रभाव को नापेंगे तो इसमें क्या करना होगा आपको, हाइड्रोजन से अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता बंधुता रखने वाले परमाणुओं को, ठीक है, और उसके या कोई ऐसा समूह हो जिसकी हाइड्रोजन से अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता हो, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, माइनस आई प्रभाव वाले समूह कहते हैं। क्या कहेंगे, माइनस आई प्रभाव वाले समूह कहेंगे, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सके, खींच सके, वही क्या कहलाते हैं हमारे माइनस आई समूह वाले कहलाते हैं। और हाइड्रोजन से कम, किससे, हाइड्रोजन से कम इलेक्ट्रॉन बंधुता रखने वाले परमाणु व समूहों को प्लस आई प्रभाव, ठीक है, यानी कि धनात्मक प्रेरक प्रभाव वाले समूह या परमाणु कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दे रखे हैं माइनस कौन से दर्शाएंगे, यानी कि माइनस आई इफेक्ट कौन से एटम्स और ग्रुप दिखाते हैं और प्लस आई इफेक्ट कौन से एटम्स और ग्रुप दिखाते हैं। तो माइनस आई इफेक्ट मतलब कि इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचना, क्या करना, इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचना। अभी हमने देखा था कि कार्बन नंबर वन और क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड था वो साझे के इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट हो रहे थे, क्लोरीन की ओर। तो इसमें क्लोरीन क्या है, हाइड्रोजन की अपेक्षा अधिक ऋण विद्युतीय तत्व है। कैसा है, हाइड्रोजन की तुलना में अधिक ऋण विद्युतीय तत्व है, तो ये क्या करेगा, कार्बन से इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचेगा। क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा और ये माइनस आई का प्रभाव शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो माइनस आई प्रभाव वाले, ठीक है, कौन से, माइनस आई प्रभाव वाले, ठीक है, इलेक्ट्रॉन आकर्षणीय समूह या माइनस आई इफेक्ट भी जिसे हम कहते हैं। तो इसमें कौन कौन से आपके एटम्स और ग्रुप होंगे, जैसे माइनस एन ओ टू की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा आपका, एक एन ओ टू हो जाएगा, सेकंड क्या हो जाएगा आपका सी एन हो जाएगा, क्या हो जाएगा सी एन, जहाँ पर का, कार्बन और नाइट्रोजन के, के बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो कैसा होगा, सहसंयोजी बंध होगा। तो नाइट्रोजन क्या है, कार्बन की तुलना में अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव है, जो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा सी डबल ओ ओ एच, तो यहाँ पर ऑक्सीजन और कार्बन, यहाँ पर क्या है क्लोरीन किसी से लगा होगा तो क्लोरीन अपने ओर इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा, बी आर हो गया, आयोडीन हो गया, और आपका क्या हो गया ये बेंजीन हो गया, क्या हो गया सी सिक्स एच फाइव, और यहाँ पर आपका कोई भी एक हैलोजन ग्रुप लगा हो सकता है, ठीक है।
तो ये कैसे हो गया आपके माइनस आई प्रभाव को दिखाने वाले ग्रुप हो गए, ठीक है, N O two, C N, C double O H, C L, B R, iodine वगैरह वगैरह। अब प्लस आई प्रभाव कौन दिखाएगा अभी, जब ये इस पे अभी हमने देखा था कार्बन वन से इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट हो रहे थे बॉन्ड के, क्लोरीन की तरफ, तो इस पे कैसा आ जाता माइनस का, और इस पे कैसा आ जाएगा प्लस का। तो दूसरा क्या है हमारा प्लस आई प्रभाव वाले समूह या ग्रुप, तो कौन से होंगे, जो इलेक्ट्रॉन जिससे इलेक्ट्रॉन अगले यानी कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की ओर ट्रांसफर हो रहे होंगे, तो यही क्या दिखाएगा हमारा प्लस का प्रभाव दिखाएगा, प्लस आई, ठीक है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन को दान करता होगा या इलेक्ट्रॉन को देता होगा। तो सी एच थ्री, सॉरी यहाँ पर है आपका सी एच थ्री का होल थ्राइज, क्या है सी एच थ्री का होल थ्राइज, ठीक है। तो ये सी एच थ्री का होल थ्राइज कार्बन, यानी कि इसको कुछ आप इस तरह से लिख सकते हो, सी एच थ्री और ये आपका हो जाएगा सी एच थ्री और ये आपका हो जाएगा सी एच थ्री। ये बॉन्ड है जिससे आपका कोई भी एटम और ग्रुप लगा होगा। दूसरा आपका सी एच थ्री का होल ट्वाइस C H, C H three का सी एच थ्री और ये आपका होगा सी एच थ्री और ये एच और ये एक बॉन्ड है, ठीक है, सी एच थ्री का होल ट्वाइस और सी एच, एक कार्बन से हाइड्रोजन लगा है। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा सी टू एच फाइव, क्या हो जाएगा सी टू एच फाइव और एक आपका क्या रहेगा बॉन्ड बना रहेगा, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन और ये चार हाइड्रोजन, ये पांच हाइड्रोजन और ये बॉन्ड आपका दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर भी कुछ आपका लगा हो सकता है। नेक्स्ट क्या होगा आपका सी एच थ्री, क्या होगा आपका सी एच थ्री, ठीक है, ये आपका बॉन्ड है जिससे आपका कोई भी हैलोजन या इनमें से कोई भी लगा होगा, ठीक है, जो क्या करेगा इनसे इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा और ये वाला बचा हुआ ग्रुप आपका क्या दर्शाएगा, बचा हुआ पोर्शन क्या दर्शाएगा, प्लस का चार्ज यानी कि प्लस आई प्रभाव को दिखाएगा और यहाँ पर जो भी आपका एक्स वाई ग्रुप लगा होगा वो क्या दिखाएगा, माइनस आई इफेक्ट को दिखाएगा, ठीक है। तो ये तो था हमारा प्रेरक प्रभाव, ठीक है। प्रेरक प्रभाव को दिखाने वाले हमने जो हमारे एटम्स और ग्रुप हैं वो भी हमने देख लिए हैं, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया आया होगा, ठीक है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि और साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.